बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में सहारघाट थाना क्षेत्र के पिहवाड़ा गांव में सरोज कुमार के घर कुर्की जब्ती की कार्रवाई की गई। मधुबनी जिला के सहारघाट थाना क्षेत्र के पिवाड़ा गांव में शुक्रवार की शाम बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में फरार चल रहे आरोपी सरोज कुमार के घर पर पटना पुलिस व स्थानीय सहारघाट थाना की पुलिस ने संयुक्त रूप से आरोपी सरोज कुमार के घर पर कुर्की जब्ती की कार्रवाई की। बताते चलें कि बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में आरोपी सरोज कुमार का संबंध 16 वर्ग गिरोह से भी बताया जा रहा है। वहीं इसके कई अंतर्राज्यीय गिरोह से जुड़े होने की संभावना जताई जा रही है। बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में आरोपी सरोज कुमार कई महीनों से फरार चल रहा है। आरोपी गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार छापेमारी कर रही थी। साथ ही पुलिस के द्वारा आरोपी के घर कुछ दिन पूर्व इश्तेहार भी चिपकाया गया था। इसके बावजूद भी जब आरोपी सरोज कुमार आत्मसमर्पण नहीं किया तो न्यायालय से प्राप्त आदेश के आलोक में सहारघाट थाना पुलिस के सहयोग से सरोज कुमार के घर आर्थिक अपराध इकाई की टीम ने कुर्की जब्ती की कार्रवाई की। कुर्की जब्ती की कार्रवाई का नेतृत्व कर रहे आर्थिक अपराध इकाई के डीएसपी संजय कुमार वर्मा ने बताया कि आरोपी को न्यायालय में उपस्थित होने को लेकर कई बार नोटिस किया गया था। प्रभारी थाना अध्यक्ष एसआई अभिषेक आनंद ने कहा कि आत्मसमर्पण को लेकर इश्तेहार भी चिपकाए गए, लेकिन सरोज कुमार हाजिर नहीं हुआ। कुर्की जब्ती की कार्रवाई की गई जानकारी के मुताबिक सरोज कुमार यूपी और राजस्थान समेत कई जगहों पर बीपीएससी PAPER लीक मामले में संलिप्त है। मधुबनी से राजीव कुमार झा की रिपोर्ट।